Hello students, I am DEEPIKA SINGH, Assistant Professor of Zoology. आज के इस वीडियो में हम sea star यानी एस्टेरियस में जो गमन या लोकोमोशन होता है ट्यूब फीट के द्वारा, उसके बारे में स्टडी करेंगे। तो एस्टेरियस, जिसे कॉमनली sea star बोला जाता है, ये फाइलम इकाइनोडर्मेटा का सदस्य है। जैसा कि आप सब जानते हैं, इकाइनोडर्मेटा जिनमें जो स्किन होती है उस पर एक एक्सोस्केलेटन मिलता है कैलकेरियस प्लेट्स और स्पाइंस का। रेडियल सिमेट्री होती है इन सब में। Brittle stars, sea cucumbers, sea urchins, sea lilies और sea stars या जिन्हें स्टार फिशेस भी बोला जाता है, वो इस सभी में आते हैं। तो आज हम जो देख रहे हैं वो है sea star एस्टेरियस, जो कि क्लास एस्टेरॉइडिया का मेंबर है, फाइलम इकाइनोडर्मेटा का। तो इसमें हम देखेंगे कि ट्यूब फीट पाए जाते हैं जिनके द्वारा ये गमन करता है। तो पहले हम इसके बारे में थोड़ी कॉमन बातें देखते हैं। तो एस्टेरियस को कॉमनली, जैसे मैंने बताया, sea star कहा जाता है। इसके और भी जीनस हैं, पेंटासिरोस, एस्ट्रोपेक्टेन। इसमें से एस्टेरिस जो है उसमें पांच आर्म्स पाए जाते हैं, जो कि जो इनका सेंट्रल डिस्क है उससे शार्पली मार्क्ड ऑफ नहीं होते, यानी कि शार्प, शार्पली मार्क्ड ऑफ नहीं है सेंट्रल डिस्क से, थोड़े इतना डिमार्केशन इनमें नहीं देखने को मिलता है। तो पांच आर्म्स हैं। फ्री लिविंग एनिमल होता है, मडी या जो सैंडी बॉटम्स हैं समुद्र का, एक्सक्लूसिवली मरीन होता है क्योंकि इकाइनोडर्मेटा वहाँ पे ये रहता है, और उस सबस्ट्रेटम के ऊपर बहुत ही स्लोली, बहुत ही धीरे मूव करता है अपने पोडिया या ट्यूब फीट की सहायता से, जो कि इसके लिए लोकोमोशन में काम आते हैं। अब क्या होता है कि ये जो sea star है इसके हम दो सतह, दो सरफेसेस डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। एक होता है इसका ओरल सरफेस, जो कि सबस्ट्रेटम के तरफ डायरेक्टेड है, यानी सबस्ट्रेटम को या सतह को जो फेस कर रहा है वो ओरल सरफेस, या आप इसे वेंट्रल सरफेस या अधरीय सरफेस भी बोल सकते हैं। ओरल सरफेस पर माउथ जो है सेंट्रली बीच में लोकेटेड होता है, एक छोटा सा अपर्चर है। इसके अलावा ओरल सरफेस पर ही माउथ से जो पांच एंगल्स हैं, जो पांच आर्म्स हैं, उनके लिए एक एक एम्बुलेक्रल ग्रूव निकलती है। एम्बुलेक्रल ग्रूव एक प्रकार की खांच है जो ओरल सरफेस पे पाई जाती है। तो पांच आर्म्स हैं इसलिए पांच ये एम्बुलेक्रल ग्रूव्स होती हैं। इन एम्बुलेक्रल ग्रूव्स में या खांचों में दो डबल रोज पाई जाती हैं, किसकी? पोडिया या ट्यूब फीट की।
इसके अलावा जो डोर्सल सरफेस है बॉडी का, जो सबस्ट्रेटम को, सतह को फेस नहीं कर रहा है, डोर्सल सरफेस है, कॉन्वेक्स सरफेस है वो, उस पर एक मेड्रीपोराइट पाया जाता है, साथ में एनस पाई जाती है। ये जो सरफेस है वो एब ओरल सरफेस कहलाता है। मेड्रीपोराइट क्या है? एक छलनी के समान प्लेट इसमें पाई जाती है जिसके द्वारा पानी जो है इसमें sea star की बॉडी में अंदर एंटर करता है। यहाँ आप डायग्राम में आसानी से देख सकते हैं। ये बॉडी का ओरल सरफेस है जहाँ पर माउथ है। ये एम्बुलेक्रल खांचे हैं, ग्रूव्स हैं, दोनों तरफ इनके स्पाइंस मौजूद हैं। ये ट्यूब फीट यानी पोडिया हैं जो कि दो रोज़ में, दो डबल रोज़ में एक्चुअली यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, वो हम आगे देखेंगे। ये इसके आर्म्स है। यहाँ देखें तो ये वाला एबोरल व्यू है, ए वाला, जहाँ पे मेड्रीपोराइट और एनस पाए जा रहे हैं। ये आर्म्स हैं, ये सेंट्रल डिस्क है, केंद्र, केंद्रीय डिस्क, और ये मार्जिनल स्पाइंस है, यानी जो मार्जिन पर लगे। इसके आगे हम देखते हैं कि जो sea star का सीलोम होता है, गुहा, गुहा होती है जो कि इसमें पाई जाती है, ट्रू सीलोम, एक एंटीरोसील पाई जाती है, इनमें स्पेशियस सीलोम होती है। उसका एक मॉडिफिकेशन है, उसका एक मॉडिफाइड सिस्टम होता है, वाटर वेस्कुलर या एम्बुलेक्रल सिस्टम कहते हैं इसे। किसका मॉडिफिकेशन है ये? जो sea star की गुहा है, बॉडी कैविटी, उसी का मॉडिफिकेशन। एक यूनिक सिस्टम है जो इकाइनोडर्म्स में ये पाया जाता है। ये मेनली लोकोमोशन में हेल्प करता है। वाटर वेस्कुलर या एम्बुलेक्रल सिस्टम, इस सिस्टम में है क्या? कई सारी कैनाल्स हैं, छोटी छोटी नलिकाएँ हैं पूरी बॉडी में, सीलों में फैली हुई, जिनके द्वारा समुद्र का पानी इसकी बॉडी में, sea star के शरीर में प्रवेश करता है। और उस समुद्र के पानी का ये उपयोग किसके लिए करता है? मेनली लोकोमोशन के लिए। तो हम देखते हैं इस वाटर वेस्कुलर सिस्टम के जो भाग हैं वो क्या-क्या होते हैं। तो मॉडिफाइड पार्ट है ये सीलोम का, जिसमें कैनाल्स मौजूद होती हैं। ये जितनी भी कैनाल्स या नलिकाएँ हैं, इनकी जो दीवारें हैं वो मस्कुलर होती हैं, मसल्स की बनी हुई, और उनमें एक सीलिया की इंटरनल लाइनिंग पाई जाती है। तो इनमें सीलिया इनकी दीवारों को लाइन कर रहे हैं, साथ में वो मसल्स मस्कुलर हैं तो संकुचन की क्रिया भी दिखाती हैं, और साथ में ये सीलिया के एक्शन की हेल्प से पानी अंदर लेती हैं। उस, उस सीलिया के एक्शन की वजह से जो सी वाटर है वो इस सिस्टम में प्रवेश करता है। जो वाटर वेस्कुलर सिस्टम की कैनाल्स हैं उनमें सी वाटर के साथ साथ एमीबॉइड कॉर्पसल्स यानी जो छोटे सेल्स होते हैं जो कि अमीबा की तरह मूवमेंट करते हैं, वो अमीबॉइड कॉर्पसल्स भी पाए जाते हैं। अब हम इसके अलग अलग पार्ट्स देखते हैं सिस्टम के तो इनमें पहला है एक मेड्रीपोराइट। जैसे मैंने बताया मेड्रीपोराइट एबोरल सरफेस पे है, कैलकेरियस प्लेट, कैल, कैल्शियम की बनी हुई एक प्लेट जो कि सीव लाइक होती है। सीव लाइक से मतलब है छलनी के समान, जिसके द्वारा पानी जो है अंदर प्रवेश करता है। इसके सरफेस पे क्या है, बहुत सारे पोर्स पाए जाते हैं, बहुत सारे छिद्र पाए जाते हैं। ये छिद्र अंदर खांचों में खुलते हैं। ये खांचे मिलकर फिर एक एम्पुला में खुलती हैं, एक पोर कैनाल में खुलती हैं, सॉरी, फिर एम्पुला में खुलती हैं और वो एम्पुला जो है कि स्टोन कैनाल में खुलता है। अल्टीमेटली क्या है कि पानी जो है मेड्रीपोराइट के छिद्रों से होता हुआ उसकी खांचों से खांचों में जाता है, फिर वहाँ से होता हुआ कि स्टोन कैनाल में जाता है। आगे हम डायग्राम में से देखेंगे तो स्टोन कैनाल की बात करें तो स्टोन कैनाल जो है फिर आगे जाके एक रिंग कैनाल में खुलती है। ये जो रिंग कैनाल है ये ओरल सरफेस पर ईसोफेगस के चारों तरफ पाई जा रही है। तो मेड्रीपोराइट तो अबोरल सरफेस पे था, उस वहाँ से पानी जो है स्टोन कैनाल में प्रवेश करता है, फिर वहाँ से रिंग कैनाल में प्रवेश करता है। रिंग कैनाल क्या है, एक पेंटागोनल कैनाल है जिसने ईसोफेगस को, जो माउथ के बाद जो ओपनिंग है, सॉरी ईसोफेगस जो है उसको सराउंड कर रखा है, माउथ के बाद जो बकल कैविटी फिर ईसोफेगस आता है उसको सराउंड कर रखा है। तो ये ring canal actually oral surface पर उपस्थित है। उसके बाद हम देखते हैं तो अगला कॉन्स्टिट्यूएंट पार्ट है इसमें टीडमैन्स बॉडीज, जिनको रेसिमोस ग्लैंड्स भी कहते हैं। ये छोटे-छोटे ग्रंथिल सेक्स हैं जो कि कहाँ मिलते हैं, जो रिंग कैनाल के इनर साइड पर अंदर की तरफ इन, उसमें ओपन होते हैं। इनका कार्य कुछ क्लियर नहीं है, लेकिन हो सकता है कुछ एंजाइम्स या लिम्फेटिक ग्लैंड्स की तरह फंक्शन करते हैं, एमीबोसाइट्स का सिक्रीशन करते हैं जो कि फैगोसाइटिक होती हैं। फिर अगला है पोलियन वेसिकल्स। ये एस्टेरियस में नहीं पाए जाते, ये और आ, सी स्टार्स में मिलते हैं। तो उनमें ये क्या होता है, कॉन्ट्रैक्टाइल ब्लैडर के समान पियर शेप्ड, जो कि संकुचन भी शो करें और पानी को स्टोर करते हैं, और ये रिंग कैनाल में बाहर की तरफ से खुलते हैं। फिर अगला है रेडियल कैनाल्स। ये कैनाल्स रिंग कैनाल जो कि पेंटागोनल कैनाल है जिसने ईसोफेगस को सराउंड कर रखा है, तो हाँ होता क्या है, उस कैनाल में से एक एक उसके एंगल पे से हर आर्म के लिए एक रेडियल कैनाल निकलती। तो इस प्रकार से हर आर्म में, हर जो भुजा है उसकी सी स्टार की, उसमें क्या मौजूद है, एक रेडियल कैनाल उपस्थित।
फिर आती है आपकी लेटरल कैनाल्स। रेडियल कैनाल हर भुजा में जाने के बाद दोनों तरफ लेटरल या पोडियल कैनाल्स देती है, यानी लेटरल पोडियल कैनाल्स हर आर्म में पाई जा रही हैं। जो रेडियल कैनाल है उसके दोनों तरफ पाई जा रही है, यानी दो रोज हो गई किसकी, लेटरल कैनाल्स की या पोडियल कैनाल्स की। इन्हें लेटरल कैनाल्स को पोडियल कैनाल इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि ट्यूब फुट में जो है ओपन करेंगी, ट्यूब फुट में ओपन करती हैं और ये लंबी होती हैं, फिर शॉर्ट होती हैं, फिर लंबी होती हैं, शॉर्ट होती हैं, यानी दो टाइप्स की होती हैं हर आर्म में, ये लंबी और छोटी, लॉन्ग एंड शॉर्ट। तो ये हो गई लेटरल कैनाल्स या पोडियल कैनाल्स जो कि उस ट्यूब फीट में, ट्यूब फुट में एंटर करती हैं, खुलती हैं। ट्यूब फीट की बात करें तो क्योंकि लेटरल कैनाल्स दो प्रकार की हो गई, लॉन्ग शॉर्ट, और हर लेटरल कैनाल एक ट्यूब फुट में खुल रही है, तो इसलिए जो हर आर्म है, हर भुजा है sea star की, उसमें ट्यूब फुट जो है डबल रो में मौजूद होंगे दोनों तरफ, तो इसलिए दो डबल रोज जो है हर आर्म में पाई जा रही हैं। ट्यूब फुट जो है वो एम्बुलेकुलर, एम्बुलेकुलर, एम्बुलेकुरल पोर जो होता है, छिद्र होता है एक, उसके द्वारा बाहर की तरफ प्रोजेक्ट करता है। ये एम्बुलेकुरल पोर कहाँ पाया जाता है? जो एबोरल सरफेस है, सॉरी ओरल एबोरल सरफेस है, वहाँ पे जो ओरल सरफेस, वहाँ पे जो एम्बुलेक्रल ऑसिकल्स पाए जा रहे हैं एक्चुअली, उनके मध्य में एक छिद्र उपस्थित होता है। एम्बुलेक्रल ऑसिकल्स कहाँ पाए जाते हैं? एम्बुलेक्रल ग्रूव जो कि ओरल सरफेस पर होती है, उसको ये दो रोज़ में पाए जाते हैं ऑसिकल्स और उसे ढकते हैं, एक प्रकार की उसकी एंडो एक्सोस्केलेटन है sea star की। तो जो ये एम्बुलेक्रल ऑसिकल्स पाए जा रहे हैं दो रोज़ में, दो उस उनके मध्य एक एक जो है एम्बुलेक्रल पोर होता है, तो वो जो छोटा सा छिद्र है उसके द्वारा ये जो ट्यूब फुट है बाहर की ओर ओरल सरफेस पर निकलते हैं। हर ट्यूब फुट के तीन हिस्से होते हैं, एक होता है एम्पुला जो कि राउंडेड सेक लाइक है और एक्चुअली सीलोम में प्रोजेक्ट कर रहा है, तो एम्बुलेक्रल ऑसिकल्स के ऊपर उपस्थित है अगर आप ओरल सरफेस से देखेंगे तो। पोडियम जो कि ट्यूब लाइक होता है और उस एम्बुलेक्रल ग्रूव के थ्रू बाहर की ओर आ रहा है। सकर जो है वो लोअर एंड है ट्यूब फुट का, जो कि बाहर आ, बिल्कुल पोर से, छिद्र से बाहर आ रहा है, बाहर प्रोजेक्ट कर रहा है। तो ये जो सकर है वो उसकी आ, जो वॉल्स होती हैं, सॉरी जो ट्यूब फुट की वॉल्स होती हैं वो स्ट्रॉन्ग और मसल्स लॉन्गिट्यूडनल पाई जाती हैं उसमें, और एम्पुली की जो वॉल्स होती हैं उसमें सर्कुलर मसल्स यानी गोलीय मांसपेशियां पाई जाती हैं। ये आगे हम डायग्राम में डिटेल में समझेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये मैड्रिपोराइट है।
अबोरल सरफेस पर उपस्थित है। ये मेड्रिपोराइट यानी वो छलनी के समान एक प्लेट जो इसमें कई सारे छिद्र पाए जा रहे हैं जो कि खांचों में खुल रहे हैं, ये जो है पोर कैनाल्स कहला रही हैं। फिर ये जो है एक एम्पुला में खुल के फिर स्टोन कैनाल में अल्टीमेटली खुलता है। तो ये स्टोन कैनाल किससे कनेक्ट हो रही है? इस रिंग कैनाल से, जो कि है पेंटागोनल, यानी इसमें पांच साइड्स हैं और हर इसके एक एंगल पे से क्या निकल रही है? एक रेडियल कैनाल निकल रही है। ठीक है, तो पांच रेडियल कैनाल हो गई पांच भुजाओं के लिए। हर रेडियल कैनाल हर एक आर्म में दोनों तरफ क्या दे रही है? लेटरल कैनाल्स दे रही है। तो ये जो दोनों तरफ साइड्स में पाई जा रही है क्या हो गई? लेटरल कैनाल्स। और ये किस में खुल रही है? ट्यूब फुट में। अब ये लेटरल कैनाल्स कैसी होती हैं? ऑल्टरनेटली शॉर्ट, फिर लॉन्ग, फिर शॉर्ट, छोटी, फिर लंबी है। तो इसलिए ट्यूब फुट की यहाँ पे कितनी रोज़ हो गई? एक तो हो गई उन ट्यूब फुट की जो कि शॉर्ट वाली कैनाल से जुड़े हुए हैं, और दूसरी रो हो गई उन ट्यूब फुट की जो कि लॉन्ग वाली कैनाल से, लंबी वाली कैनाल से जुड़े हुए हैं। इसलिए हम कह रहे हैं कि यहाँ पे दो डबल रोज पाई जाती है ट्यूब फुट की हर आर्म में, हर भुजा में। ये टीडमैन्स बॉडीज़ हैं जो कि इस रिंग कैनाल की इनर साइड पे ओपन होती हैं। पोलियन वेसिकल्स यहाँ पे नहीं दिख रहे हैं क्योंकि वो एस्टेरियस में एबसेंट होते हैं। ये ट्यूब फुट है जिसके तीन हिस्से, ऊपर वाला है एम्पुला, बीच में ये ट्यूब लाइक है पोडियम, और ये नीचे वाली जो चीज़ है वो है सकर। तो एम्पुला कैसा है? एक बैलून के समान आप मान सकते हो, सैक लाइक है, जिसमें सर्कुलर मांसपेशियाँ, जो मांसपेशियाँ हैं वो गोलीय रूप से व्यवस्थित हैं, गोलीय मांसपेशियाँ। पोडियम ट्यूब लाइक है, सकर बिल्कुल नीचे पाया जा रहा है। पोडियम और ट्यूब फ्रूट में जो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स भी पाई जाती हैं, सकर सबसे नीचे वाला हिस्सा है इसका, जो कि ओरल सरफेस पे जो एम्बुलेक्रल पोर है, छिद्र है, एम्बुलेक्रल ऑसिकल्स के मध्य पाए जाने वाला, उसके द्वारा ये बाहर की ओर प्रोजेक्ट करता है। अब हम देखते हैं लोकोमोशन की क्रिया। तो जैसा मैंने बताया कि वाटर वेस्कुलर सिस्टम के द्वारा एस्टेरियस में लोकोमोशन होता है। तो वाटर वेस्कुलर सिस्टम में क्या होता है, पानी अंदर प्रवेश कर रहा है एस्टेरियस की बॉडी में, उसके वजह से एक हाइड्रोलिक प्रेशर क्रिएट होता है, उसका पानी की वजह से लगने वाला दबाव, और उसकी वजह से लोकोमोशन होता है। तो होता क्या है, इसमें जो कैनाल्स हैं सिस्टम की, उनसे सी वाटर एंटर कर रहा है तो सभी कैनाल्स भर जाती हैं। सी वाटर कैसे एंटर कर रहा है, क्योंकि वहाँ पे सीलिया की लाइनिंग है, तो सीलिया के एक्शन की वजह से कैनाल्स फिलअप हो जाती हैं। फिर क्या होता है, ये जो sea star है ये जिस डायरेक्शन में, जिस दिशा में मूव करना चाहता है उसकी तरफ अपना एक या दो भुजाएं जो है वो उठाता है। फिर क्या होता है कि उसके जो है अपनी भुजाएँ इसने उठाई और फिर इसकी उस भुजाओं के जो ट्यूब फीट होते हैं वो क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं अपनी सर्कुलर मसल्स के द्वारा जो उनके एम्पुला में पाई जा रही थी। उससे क्या होता है, सर्कुलर मसल्स के द्वारा जब ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं एम्पुला जो है ट्यूब फीट के, तो उनमें क्या होता है, हाइड्रोलिक प्रेशर इंक्रीज़ करता है, ट्यूब फीट के अंदर बढ़ जाता है हाइड्रोलिक प्रेशर। और उससे क्या होता है, जो आपको मैंने जो आ, उसका पोडियम था जो ट्यूब लाइक था, वो जो है स्ट्रक्चर वो आगे की तरफ इलोंगेट करता है, लंबा हो जाता है और फिर वो सबस्ट्रेटम जो है उसके कांटेक्ट में आके उससे अपने सकर्स के द्वारा अटैच हो जाता है। और इसमें जो सकर्स हैं वो एक तरह से वैक्यूम एक्शन शो करते हैं। तो हो क्या रहा है, जिस दिशा में जो भुजाएँ जो उठी हैं एक या दो, उनके जो ट्यूब फीट हैं उनमें जो एम्पुला पाए जा रहे हैं, जो बैलून लाइक स्ट्रक्चर था, उनमें क्या होता है, पानी भरा होता है, तो वो क्या करते हैं, उनकी सर्कुलर मसल्स के द्वारा संकुचन करते हैं। अब इनके संकुचन करने से इसका मतलब हो गया एक बैलून जिसमें पानी भरा हुआ है, अगर आप उसे दबा रहे हैं, मतलब उसमें संकुचन हो रहा है, तो क्या होता है, वो जो आगे का जो स्ट्रक्चर है उसका पोडियम उस दबाव की वजह से क्या होता है, वो आगे की ओर एक्सटेंड करता है लंबाई में, और सकर्स जो हैं वो सबस्ट्रेटम के कांटेक्ट में आते हैं, सतह के कांटेक्ट में आते हैं, टच में आते हैं, और वो अपने वैक्यूम एक्शन द्वारा उससे बिल्कुल चिपक जाते हैं सबस्ट्रेटम से। साथ ही जो ट्यूब फीट है उसकी टिप्स जो होती हैं उनमें म्यूकस का सिक्रीशन होता है, इससे भी जो है चिपकने में सहायता मिलती है। अब क्या है, फिर ट्यूब फीट इस तरह जब चिपक गया, एकदम वर्टिकल हो गया, तो वो क्या करता है, बॉडी को आगे की तरफ, ये एक या दो आर्म्स के दो भुजाओं के ट्यूब फीट हैं, पूरी बॉडी को आगे की तरफ खींचते हैं, ड्रैग करते हैं फॉरवर्ड अपनी मस्कुलर एक्टिविटी के द्वारा। फाइनली अब क्या है, उसे सबस्ट्रेटम को छोड़ना है, ठीक है, क्योंकि बॉडी आगे बढ़ चुकी है। जो ट्यूब फीट है उन भुजाओं के, उन्हें अब सबस्ट्रेटम को छोड़ना है। उसके लिए क्या करता है ट्यूब फीट, अपनी लॉन्गिट्यूडनल मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन करता है, जो मसल जो लंबवत हैं उनको कॉन्ट्रैक्ट करता है, संकुचित करता है। उससे क्या होता है, पानी जो है वो वापस एम्पुली में चला जाता है, और वापस एम्पुली में जाने से क्या होता है, उसका जो होल्ड था, सकर्स ने जो अभी तक सबस्ट्रेटम को, सतह को बहुत ही ताकत के साथ पकड़ा हुआ था, वो उसे छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है, अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे ट्यूब फूट में जो एम्पुला है उसमें पानी है, तो जब इसे आगे बढ़ना होता है तो ये एम्पुला की सर्कुलर वाली मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, जिससे पानी जो है आगे की तरफ जाए, पोडियम की तरफ, पानी का जो प्रेशर है सॉरी वो बढ़े, तो पोडियम क्या होगा, उसकी लेंथ लंबाई बढ़ जाती है और वो सबस्ट्रेटम से अटैच होता है अपने सकर के द्वारा। अब जब उसे अपना होल्ड सबस्ट्रेटम पे से हटाना होता है, छोड़ना होता है, तो उल्टी क्रिया होती है, जिसमें कि क्या होता है, इसकी लॉन्गिट्यूडनल मसल्स ट्यूब फ्रूट की वो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, वो संकुचन की क्रिया करती हैं, जिससे पानी वापस एम्पुला में चला जाता है। और उससे क्या होता है, जो उसमें जो आ, वो अपनी लंबाई में एक्सटेंड हुआ तो वापस अपनी नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा, सकर्स जो हैं वो सबस्ट्रेटम को छोड़ देते हैं। तो इस तरह ये एक वैक्यूम एक्शन करता है।
तो इसके द्वारा ये मूव कर रहा है। तो इसमें एक्चुअली क्या है, स्टेपिंग एक्शन कह सकते हैं आप ट्यूब फीट का, जहाँ पे वो सबस्ट्रेटम से एदर होता है, यानी उससे एक बार चिपकता है फिर उसके छोड़ देता है, फिर उसे मूवमेंट करना है तो दोबारा से उस सतह से चिपकते हैं ट्यूब फीट उस भुजा के, और फिर जब वो बॉडी को आगे ड्रैग करके ले आते हैं, आगे फॉरवर्ड में ड्रैग कर लेते हैं, तो उसे फिर वो छोड़ देते हैं। तो इस तरह से सभी ट्यूब फीट जो है एक सेम दिशा में एक्सटेंड करते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है वो एक साथ काम करें, इसलिए स्टार sea star का जो लोकोमोशन है या जो इसका मूवमेंट है बहुत ही स्लो होता है, लेकिन स्टेडीली मूवमेंट है, यानी लगातार ये बढ़ता रहता है, लेकिन बहुत ही स्लो मूवमेंट होता है इसका। तो ये sea star का मूवमेंट है, स्टेपिंग एक्शन के द्वारा ये मूव कर रहे हैं, यानी एक एक स्टेप आगे बढ़ाते हुए, जैसे मान लो आप अपना पैर ज़मीन पर रखते हैं, उसे फिर उठाते हैं, फिर दोबारा रखते हैं। तो इसी तरह ट्यूब फीट सबस्ट्रेटम के साथ पहले चिपकते हैं सकर्स के द्वारा अपने, जिसमें कि उनके एम्पुली जिसमें पानी भरा हुआ है वो सर्कुलर मसल्स के द्वारा संकुचित होते हैं, उसकी वजह से जो दबाव बढ़ता है उसकी वजह से ये होता है। फिर क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, उसकी वजह से वो दबाव जो है, पानी जो है वापस एम्पुली में चला जाता है, वो दबाव कम हो जाता है, तो वो सकर्स जो हैं वो सबस्ट्रेटम को, सरफेस को छोड़ देते हैं। तो इस तरह एक वैक्यूम के द्वारा पहले होल्ड बनाया जा रहा है और बॉडी को आगे खींचा जा रहा है, फिर उस वैक्यूम को हटा लिया जाता है, तो उससे क्या होता है, वो जो आ, आ, फिर आगे बॉडी आ जाती है, तो फिर दोबारा से उसे चिपकाया जाएगा, फिर उसे हटाया जाएगा। तो ये लोकोमोशन है sea star का।